हेलो दोस्तों, मैं distance education university of kashmir की तरफ से एक नया अपडेट लेकर आया हूँ। दोस्तों, आपको याद होगा कल यानी ग्यारह नवंबर दो हज़ार इक्कीस को distance education की तरफ से नोटिफिकेशन आई थी कि PG Courses के लिए डिस्टेंस मोड के admission फॉर्म ओपन हो रहे हैं बारह नवंबर से। आज बारह नवंबर है, आज से admission प्रोसेस स्टार्ट हो रहा है। मैं आपको ये सिखाऊंगा कि मोबाइल फ़ोन से किस तरह हम PG admission के फॉर्म भर सकते हैं। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि हर नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। तो दोस्तों, आपके सामने ये डायरेक्टोरेट ऑफ distance education का होम पेज है। यहाँ पर सबसे पहले जो application form for PG programs जो लिंक है इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने से आपके सामने ये पेज ओपन हो रहा है। इस पर इंट्रोडक्शंस लिखी हुई है, इंपॉर्टेंट इंट्रोडक्शंस, कैसे फॉर्म सबमिट करना है वो स्टेप्स लिखे हुए हैं। हम ये नहीं पढ़ेंगे, इसको हम स्किप करेंगे। तो नीचे ऑप्शन आ रहा है I agree, इसी पर हमको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर ये पेज ओपन हो रहा है जिस पर आपको यूज़र नेम लिखना है। यूज़र नेम लिखन, यूज़र नेम हम लिखते हैं, मान लो कि हम लिखते हैं यूज़र नेम फ़ारूक अहमद, ये हमें लिखने, हमने लिखा यूज़र नेम। उसके बाद पासवर्ड क्रिएट करना है, Farooq at the rate of one two three hash, ये हमने पासवर्ड क्रिएट कर दिया। यहाँ पर भी हम यही पासवर्ड सेम करेंगे, Farooq at the rate of one two three और हैश। ये पासवर्ड एंटर करने के बाद मोबाइल नंबर आपको एंटर करना है। मोबाइल नंबर आप एंटर करेंगे और उसके बाद आपको ईमेल एंटर करना है। यहाँ पर हम ईमेल भी देंगे। ये सब करने के बाद नीचे ऑप्शन आ रहा है रजिस्टर, यहाँ पर क्लिक करेंगे। जब हम रजिस्टर पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दिखा रहा है congratulations your account has been created successfully. तो फिर ओके पर हम क्लिक करेंगे। जब हम ओके पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमारे सामने ये पेज ओपन हो रहा है, registration successful please log in. यहाँ पर हमें फिर से लॉगिन करना है। लॉगिन के लिए हमें यूज़र नेम देना है। जो हमने यूज़र नेम दिया था, हमने दिया था फ़ारूक अहमद, ये लिखा हमने यूज़र नेम। उसके बाद पासवर्ड जो हमने क्रिएट किया था Farooq at the rate of one two three और हैश दिया था। जब ये लिखा उसके बाद साइन इन पर क्लिक करना है। जब हम साइन इन पर क्लिक करते हैं तो हमारे सामने ये पेज ओपन हो रहा है। इसमें ये कह रहे हैं कि आपको इसमें क्या रहेंगे, आपको पहले नोटिफिकेशन थॉरली रीड करना है, जो कि कल नोटिफिकेशन रिलीज़ हुई थी। जब वो थॉरली रीड करेंगे, नीचे ऑप्शन आ रहा है रजिस्ट्रेशन नंबर और एनरोलमेंट नंबर। यहाँ पर आप शायद सोच रहे हैं कि रजिस्ट्रेशन नंबर तो हमारे पास कोई आया नहीं। दोस्तों यहाँ पर मैं आपसे कहूँगा कि यहाँ पर आपको सिर्फ यूज़र नेम एंटर करना है, कोई रजिस्ट्रेशन नंबर आपको या एनरोलमेंट नंबर आपको एंटर नहीं करना है, आपको यूज़र नेम एंटर करना है। यूज़र नेम हम वही एंटर करेंगे जो हमारा था, फारूक था हमारा यूज़र नेम, फारूक अहमद ए हमने स्मॉल लिखा था, यहाँ पर भी वही सेम लिखना है। जब यूज़र नेम लिखेंगे उसके बाद क्लिक करना है नेक्स्ट। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आ रहा है ये पेज। सबसे पहले आपको यहाँ पर अपना नाम लिखना है, हम लिखेंगे फारूक अहमद लिखेंगे नाम। दूसरे में लिखना है पेरेंटेज, पेरेंटेज में हम लिखेंगे वसीम अहमद लिखेंगे पेरेंटेज। फिर डीओबी में लिखना है, डीओबी में हम चूज़ करेंगे टेन, वो हो गया टेन जनवरी नाइनटीन नाइन्टी फाइव। फिर फ़ोन नंबर तो पहले से ही है, कैटेगरी ओपन मेरिट यहाँ पर आ रहा है, अगर आपको चूज़ करना है तो यहाँ पर आपको चूज़ का ऑप्शन आ रहा है। फिलहाल हम लिखेंगे ओपन मेरिट। ईमेल एड्रेस पहले से ही लिखा है, यहाँ पर एड्रेस लिखना है। फिर हम लिखेंगे श्रीनगर, यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट चूज़ करना है, डिस्ट्रिक्ट में हम चूज़ करेंगे श्रीनगर। तो उसके बाद यहाँ पर मेल सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर कह रहा है कि whether permanent residence of Jammu और कश्मीर, अगर आप परमानेंट रेजिडेंट है तो यस लिखेंगे, अगर नहीं तो नो लिखेंगे। उसके बाद whether you have migrated from this university, क्या आपने University of kashmir से माइग्रेशन ली है, अगर ली है तो उसका लिखना है यहाँ पर यस, फिर आपको उसका नंबर देना होगा। अगर नो लिखना है, आपने नहीं लिया है तो यहाँ पे नो लिखना है। तो फिर उसके बाद आ रहा है बॉक्स क्वालिफाइंग एकेडमिक डिटेल्स, यहाँ पर आपको वो डिटेल लिखने हैं जो आपने पास किया है पहले। मान लो कि हम कोर्स चूज़ करेंगे, हम चूज़ करेंगे बीए, हमने बीए पहले किया था। फिर यहाँ पर गो पे क्लिक करना है। जब आप गो पे क्लिक करेंगे तो फिर आपके सामने यही पेज सेम आएगा, लेकिन नीचे आपके पास एक कॉलम आएगा जहाँ पर आपको ये एंटर करना है। क्वालिफाइंग एग्ज़ाम बीए आ रहा है, आपको यहाँ पर रोल नंबर उसका एंटर करना है, जो भी उसका रोल नंबर होगा। हम लिखेंगे two five six eight nine, ये हम लिखेंगे ईयर ऑफ पासिंग हमने लिखा एट्टी फाइव यहाँ पे लिखा हुआ है। इसमें हम लिखेंगे मान लो कि टू थाउजेंड मान लो कि फिफ्टीन हमने लिखा, ठीक, एनुअल लिखा। फिर यहाँ पर सिलेक्ट करना है ऑफर्ड मार्क्स कितने हैं, मैक्सिमम मार्क्स कितने हैं, मार्क्स ऑब्टेन्ड, परसेंटेज क्या है, University of kashmir या आप कोई सा भी चूज़ कर लोगे। फिर एडिशनल एग्ज़ाम डिटेल्स, उसके बाद अगर आपने कोई ट्वेल्थ यहाँ पे लिखा हुआ है, ट्वेल्थ का रोल नंबर आपने लिखना है, ईयर ऑफ पासिंग, ट्वेल्थ का पास किया था, सेशन क्या था, और सब्जेक्ट्स यहाँ पर लिखना है। जब आप ये सारा लिखेंगे सब्जेक्ट्स, उसके बाद नीचे आ रहा है ऑप्शन नेक्स्ट, तो नेक्स्ट पर आप क्लिक करेंगे। तो नेक्स्ट पर क्लिक करने से पहले यहाँ मैं भूल गया कि यहाँ आपको पहले फ़ोटो चूज़ फाइल पर फ़ोटो अपलोड करना है। आपको यहाँ पे आ रहा है अपलोड इमेज, इसी पर आपको क्लिक करना है। तो आप गैलरी में जाओगे तो वहाँ से अपना फ़ोटो उठाओगे तो वो फाइल यहाँ पर अपलोड हो जाएगी। सारे कॉलम आप लिखेंगे, फ़ोटो अपलोड करेंगे, उसके बाद क्लिक करेंगे नेक्स्ट पर, तो आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। मैं यहाँ पर क्लिक नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मैंने अभी रोल नंबर या बाकी चीज़ डेट ऑफ एग्जामिनेशन नहीं लिखा है। तो इतना आप करोगे तो आपको बाकी कार्रवाई खुद आएगी। इसे बाद आप सिंपल है, ये फॉर्म भरना है, यहाँ यहाँ पर आपको लिखना है रोल नंबर और ईयर ऑफ पासिंग, उसके बाद नेक्स्ट करना है तो आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। उसके बाद आपको फ़ीस पे करना है। फ़ीस आपको देना है चार सौ रुपये एक सब्जेक्ट के लिए। फिर अगर आप दो या तीन के लिए अप्लाई कर रहे हैं एडिशनल, फिर आपको पूरे एडिशनल के लिए ढाई सौ रुपये देने होंगे। तो फ़िलहाल आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में एक और जानकारी के साथ। Thank you.